Welcome my dear students. This is PRASHNA EDUCATE CHANNEL. मैं फिर आप सबका स्वागत करता हूँ। छात्र मित्रों, आइए आज हम चर्चा करेंगे समास के बारे में। समास के अंतर्गत TATPURUSH SAMAAS के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। चलिए, our discussion is limited to TATPURUSH SAMAAS. चलेंगे आगे। चलिए हम यहाँ एक छोटी सी कहानी पढ़ेंगे। एक चित्रकार था, उसका नाम गंगा जल था। वह जन्मांध था, फिर भी अच्छे अच्छे चित्र बनाता था। उसने एक भुखमरा भिखारी का करुणापूर्ण चित्र बनाया। गंगाजल इस चित्र को लेकर राजदरबार में गया। राजा नरोत्तम से उसे सम्मान प्राप्त हुआ। राजा ने कहा, उसके राज्य में चित्रकला सिखाने के लिए एक पाठशाला खोली जाए। इससे उन दोनों का यश गगनचुंबी हो गया। ये है कहानी। वैसे तो कहानी के बारे में ज्यादा मत सोचिए। कहानी में लाल रंग में जो शब्द हैं उसके बारे में आप सोचिए। Okay, do not think about the story, think about the words which were typed in red letter, red colour. Okay, पहला जो है, पहला वाक्य में एक चित्रकार था। यहाँ चित्रकार शब्द देखिए और गंगा जल। ओके, यहाँ जन्मांध और बुकमरा करुणा पूर्ण।
आगे देखिए, नरोत्तम, मालूम है नरों में उत्तम। नरोत्तम किसे कहते हैं? राजा को कहते हैं नरो नरोत्तम। राज दरबार, हाँ, राज दरबार शब्द सुनते ही आपको राजा नहीं, कोर्ट दरबार सामने आ जाता है, राज दरबार। और नरोत्तम, नरोत्तम शब्द सुनते ही किसी राजा की याद आ जाता है। सम्मान प्राप्त, आपको मालूम है सम्मान प्राप्त करेंगे तो ढेर सारे इनाम हमें मिलते हैं, सम्मान प्राप्त। और पाठशाला, ये जो शब्द है आप बचपन से ही इस शब्द को जानते हैं, पाठशाला। और गगनचुंबी, यानी जो गगन को चुंबित करता है, यानी गगन की सीमा तक पहुँच जाते हैं। चलिए हो गया। और हम इन शब्दों के बारे में जान चुके हैं। और ध्यान दीजिए, यहाँ हम जिन शब्दों का कहानी में उपयोग किया है, एक बार और देखेंगे। चित्रकार, गंगाजल, जन्मांध, भुखमरा, करुणापूर्ण, राजदरबार और नरोत्तम और सम्मान प्राप्त। चित्रकला, पाठशाला, गगन चुंबी। ओके, बात समझ में आई आ गई आपको? अब हम इन शब्दों के बारे में चर्चा करेंगे। चित्रकार, देखिए जो चित्र बनाता है, जो तस्वीर खींचता है, चित्रकार है। गंगा जल, गंगा का जल, पानी जो है, गंगा का पानी को हम गंगा जल कहते हैं। और जन्मांध, जन्म से अंधा, जन्म से अंधा।
भुखमरा भिखारी को कहते हैं जो भूख से तड़पता है, उसको कहते हैं भूख मरा, भिखारी, बेगर। तो करुणापूर्ण, यह तो एक भाव है, फीलिंग है, करुणापूर्ण। किसी के प्रति हम सहानुभूति प्रकट करते हैं, है ना? इसी भाव को हम करुणापूर्ण कहते हैं। आगे चलें। राज दरबार, पहले ही इस शब्द के बारे में मैंने आपसे कुछ कहा है। राज दरबार, यदि राज दरबार शब्द मैंने आपसे कहा तो आपको आपकी ब्रेन में कौन सा पिक्चर आ जाता है? कोर्ट का पिक्चर आता है, ना कि राजा का पिक्चर। राज दरबार में यदि नरोत्तम कहेंगे तो राजा पिक्चर, राजा का पिक्चर दिमाग में, ब्रेन में आ जाता है। लेकिन राजा दरबार कहेंगे तो सिर्फ कोर्ट, राजा का कोर्ट, जहां राजा बैठते हैं वो से वहां से जहां मंत्री, उपमंत्री आदि लोग बैठते हैं, वही जगह हमारे सामने आ जाती। नरोत्तम, हाँ, नरोत्तम कहने से राजा, राजा को हम याद करते हैं, है ना? आगे चले। सम्मान प्राप्त, हाँ, यदि हम अच्छा काम करेंगे तो सम्मान से हमें लोग सम्मान प्राप्त, हम लोगों से हम सम्मान प्राप्त करते हैं, सम्मानित करते हैं। देखिए इन शब्दों को हम देख चुके हैं। आगे चले। चित्रकला, चित्रकला यानी it is not okay. ये शब्द भी देखिए। पाठशाला, आप रोज रोज जाते हैं। जब हम पाठशाला कहेंगे तो दिमाग में कौन सा पिक्चर आ जाता है? वही जगह जहां आप बैठकर पढ़ते हैं, ना कि पाठ्य पुस्तक, ना कि अध्यापक, वो बाद में हमारे सामने आ जाते हैं। पहले पाठशाला शब्द सुनते ही स्कूल की याद आ जाती है, है कि नहीं? है कि नहीं? हाँ। गगन चुंबी देखिए, यह महल जो है, आप महल कहिए या बुर्ज कहिए, भवन कहिए, तो आकाश को चूम रहा है। इसके, इसको कहते हैं गगनचुंबी भवन। ओके, तो इन शब्दों में चित्रकार, गंगाजल, जन्मांध, यहाँ पर तीन शब्द हैं। हम इन शब्दों का विग्रह करेंगे, यानी शब्द का विस्तार करेंगे या फैला कर देखेंगे। चित्रकार को हम कैसे अलग कर सकते हैं? को प्रत्यय, सॉरी, विभक्ति लगाकर। चित्रकार को हम कैसे अलग कर सकते हैं? चित्रकार शब्द को को विभक्ति लगाकर हम अलग करते हैं। गंगा जल, गंगा जल को यदि हम सेपरेट शब्द को सेपरेट करेंगे का आ जाता है। गंगा जल में का का लोप है। यदि हम विग्रह करेंगे तो वाक्य को, शब्द को फैलाएँगे तो गंगा का जल हो जाएगा। वैसे ही जन्मांध यानी जन्म से अंधा। ओके, आगे चलेंगे। नरोत्तम, बात आपको याद रखनी चाहिए। नरोत्तम कहने से राजा ही आपके सामने आते हैं, राजा का पिक्चर ही आपके सामने आता है। यहाँ देखिए, नरोत्तम, नरों में उत्तम, सम्मान प्राप्त, सम्मान को प्राप्त के लिए चित्रकला, यदि चित्रकला को आप अलग करेंगे, विग्रह करेंगे तो के लिए विभक्ति आ जाता है। इस तरह नरोत्तम, सम्मान प्राप्त, चित्रकला, इन तीनों शब्दों में में, को के लिए विभक्ति का लोप है। विग्रह करने से हम विभक्ति को देख सकते हैं। पाठशाला, मैंने पहले ही कहा, पाठशाला, पाठशाला शब्द यदि मैंने कहा तो आपको उस जगह की याद आती है जहां आप पढ़ते हैं, ना कि पुस्तक और अध्यापक। स्कूल बिल्डिंग, भवन हमारे सामने दिखाई देती है। तो को गगनचुंबी, को का लोप है गगनचुंबी में, यदि हम विग्रह करेंगे तो गगन को चूमने वाला। ओके, आगे चलें। तो इन सभी शब्दों में जब समस्त पद में हमें विभक्ति का लोप हम देख सकते हैं। को, का, के, की, से, में, पर, के लिए, यानी समस्त पद में हम विग्रह का लोप देख सकते हैं। चलिए आगे चलिए, हम क्या सीखने जा रहे हैं देखिए पहले तो इन शब्दों को गौर से देखिए। Please pay little bit concentration towards this words. समस्त पद, जब समस्त पद का विग्रह करेंगे तो हमें विभक्ति का सहारा, हम विभक्ति का सहारा लेते हैं। सौंदर्य बोध, सौंदर्य बोध, सौंदर्य का बोध, मनोरंजन, मन को रंजित करना और मन भावन, यह शब्द आपको कहाँ मिलता है? सावन मन भावन है ना। बरसते बादल पाठ में से मैंने चुन लिया है। मन को भाने वाला। देशभक्ति, हम भारतवासी पाठ से हम इसको देख सकते हैं। देशभक्ति, देश की भक्ति और विश्व शांति, विश्व की शांति। भारतवासी, भारत के वासी। पद से पदभ्रष्ट, पद से भ्रष्ट, जो अच्छे मार्ग से छूट जाता है उसको पद भ्रष्ट कहते हैं। यदि इन सारे शब्दों में का, को, को, की, की, के, से, का विभक्ति आ जाता है, इसको सम, समस्त पद कहते हैं। सौंदर्य बोध, जब इसमें लोप हो जाता है, विभक्ति का लोप हो जाता है पहले, इसको सम, समस्त पद कहते हैं। हम इसे अलग करते समय विभक्तियों का सहारा लेते हैं। चलें आगे। भुजबल, हाँ, यह शब्द हमने कहाँ से लिया है बताइए आप लोग। कर्ण कर्ण का अधिकारी पाठ से हमने यह शब्द लिया है। श्रम जल, श्रम से उत्पन्न जल। नभतल, नभ का तल, ना कि नभ और तल। नभ और तल और रखने से वाक्य शब्द में गलती आ जाएगी। नभ और तल, नभ का तल, नभ और तल नहीं कहना चाहिए। हम दूसरे लैंग्वेज में कहते हैं इसको नभतल, हिंदी में कहते हैं नभ का तल। राजकवि, राजा का कवि। हाँ, याद रखिए, यहाँ पर आप राजकवि कहने से आपको क्या, आपके सामने क्या आ जाता है? राज कवि यानी राजा या कवि, राजाश्रित कवि, राज दरबार में जो कवि बैठते हैं हम उनको देखते हैं दिमाग में, है ना? राज कवि, जन बोली, जन की बोली, जन बोली, जन की बोली, प्रेम युक्त, प्रेम से युक्त, विद्यापति, विद्या का पति, यह शब्द हमने लिया है लोकगीत पाठ से। लोकप्रिय, लोक में प्रिय, लोक, लोकगीत लोकप्रिय है, लोक में प्रिय है, सभी उसे पसंद करते हैं, पॉपुलर है। राजभाषा, राज्य की भाषा, और बाढ़ पीड़ित दो कलाकार पाठ से हमने यह शब्द को ले लिया है। देखिए आगे चलेंगे, बात समझ में आई कि नहीं? आगे चलें। काव्य रचना, काव्य की रचना, जीवन काल, जीवन का काल, सूर्योदय, मटमैला, मनमाना, चरण चिन्ह, इन शब्दों को आप दक्षिणी गंगा गोदावरी पाठ में देख सकते हैं। हमने जितने भी शब्द ले लिया समास को आपके सामने रखने के लिए, वो सभी शब्द दसवीं कक्षा के पाठों में से ही मैंने लिया है। तो सूर्योदय, सूर्य का उदय, मटमैला, मिट्टी से मैला, मटमैला पानी को हम नहीं पी सकते हैं। जब पानी बाढ़ आ जाता है तो मट पानी मटमैला हो जाता है, मटमैला पानी को हम नहीं पी सकते। चरण चिन्ह, चरणों के चिन्ह, विष से हीन, विषहीन, यह शब्द कहाँ से हमने लिया है? हाँ, जल ही जीवन से। विद्यालय, विद्या का आलय। देखिए इन सभी शब्दों में की का, से, के के लिए विभक्तियों को हम देख सकते हैं। आगे चलेंगे। हस्तलिखित, हस्त से लिखित, युवा शक्ति, युवा की शक्ति, धरती के सवाल और अंतरिक्ष के जवाब में हम इस शब्द को देख सकते हैं। युवा शक्ति, युवा की शक्ति, राजमाता, राजा की माता। हाँ, यह भी एक बार राजमाता शब्द के बारे में सोचेंगे। यहाँ राजमाता शब्द मैंने कहा तो दिमाग में राजा की माता की याद आती है, ना कि राजा की, है ना? राजमाता।
जो बूढ़ी होती है ना, हम उसकी याद करते हैं। पराधीन, दूसरों के अधीन, हम पराधीन शब्द को अलग करें तो से के विभक्ति बीच में आ जाता है। सेनापति, सेना के पति। सरितपति, इस शब्द कहाँ से हमने लिया है? दक्षिणी गंगा गोदावरी से। सरिता का अर्थ है नदी। नदी का पति कौन है? सागर। तो सरितपति का अर्थ क्या है? सागर। जल चोर, जल के चोर, जल ही जीवन पाठ से हमने लिया है। कृष्णोपासक, कृष्ण के उपासक, कृष्ण को उपासक कवियों में मीरा का प्रमुख स्थान है। यहाँ पर कृष्णोपासक समस्त पद है, समस्त पद कृष्णोपासक है। और यहाँ पर यदि हम इस पद को विभक्ति पद से हम अलग करेंगे तो के विभक्ति आता है। कृष्ण तो पहला पद है, उपासक दूसरा पद है। कृष्णों के उपासक, इसको कहते हैं समस्त पद कृष्णोपासक। और अलग करेंगे तो, विग्रह करेंगे तो कृष्ण के उपासक, तो के यहाँ पहले कृष्णोपा कृष्णोपासक शब्द में के का लोप है और यहाँ के का उपयोग करके हमने शब्द को विस्तार किया, यानी शब्द का विग्रह किया। चलें आगे। TATPURUSH SAMAAS की पहचान हम कैसे जान लेते हैं कि यह TATPURUSH SAMAAS है? हाँ, आसान है, मैंने पहले ही आपसे कहा। समस्त पद, तीन बातें यहाँ पर मुख्य हैं किसी भी समास को पहचानने के लिए। समस्त पद, उत्तर पद, प्रथम पद। प्रथम पद माने फर्स्ट वर्ड, दूसरा पद माने उत्तर पद माने दूसरा शब्द। TATPURUSH SAMAAS में खासकर उत्तर पद प्रधान होता है। सेकंड वर्ड, जब हम विभक्ति का प्रयोग करके शब्द को अलग करते हैं तो उत्तर पद की प्रधानता हम TATPURUSH SAMAAS में देख सकते हैं। प्रथम पद गौण होता है, यानी सेकेंडरी, कम महत्वपूर्ण शब्द होता है। मैंने पहले ही कहा, राजमाता, राजमाता समस्त पद है, राजा पहला हम अलग करेंगे तो राजा पहला शब्द है, माता उत्तर पद है। हम राजमाता का आशय क्या है? हम राजा की माता से है, ना कि राजा से। इसलिए TATPURUSH SAMAAS में विभक्ति का उपयोग करके शब्द को, शब्द का विग्रह करेंगे तो दूसरा पद हमारे लिए मुख्य बन जाता है। एक और शब्द लेंगे, देखिए राज दरबार। राज दरबार यदि मैंने शब्द आपसे कहा तो दिमाग में आप क्या देखते हैं? राज दरबार पिक्चर को देखते हैं। अलग कीजिए, राजा का दरबार, तो यहाँ राजा मुख्य है या दरबार मुख्य है? हमारे लिए राजा नहीं दरबार मुख्य है, क्योंकि हम चर्चा करते हैं राज दरबार के बारे में। तो दूसरा पद TATPURUSH SAMAAS में हमें दूसरा पद ही प्रमुख है, राज दरबार। तो राज दरबार शब्द से आपके दिमाग में क्या आएगा, राजा या दरबार? दरबार का चित्र हम देखेंगे। वैसे ही राजकवि है ना, राजा कवि। जब हम राजकवि कहें, कहेंगे तो राजा के राजाश्रित कवि, राजा के आस्थान में दरबार में जो बैठते हैं कवि, उनकी याद हम करेंगे, है ना। तो TATPURUSH SAMAAS को पहचानना आसान है। जब पहले विभक्ति का लोप हम देख सकते हैं और दूसरे पद की प्रधानता को हम देख सकते हैं, है ना। आगे चलें। समास करते समय बीच की विभक्ति, आप जानते हैं विभक्ति को, का, के, से, में, के लिए, ये आदि जो विभक्ति है, समास करते समय बीच की विभक्ति चिन्ह का लोप हो जाता है और विग्रह करते समय विभक्ति आ जाता है। राजकुमार में का का लोप हो जाता है। युद्ध क्षेत्र, एक और एग्जाम्पल आपके लिए, युद्ध क्षेत्र। यदि मैंने कहा युद्ध क्षेत्र तो आपके सामने वह मैदान आ जाता है जहां सैनिक युद्ध करते हैं। रसोई घर, रसोई घर कहने से आपके सामने क्या याद आ जाता है? जहां हम रसोई करते हैं, वाह, वही जगह, यानी चूल्हा, सामान, बर्तन से भरा हुआ घर, रसोई घर। तो विग्रह करते समय कारक चिन्हों का प्रयोग होता है TATPURUSH SAMAAS में।
ओके, लेकिन याद रखिए, याद रखने वाली बात यह है, कर्ता कारक ने संबोधन कारक है अरे आदि को छोड़कर बाकी छह कारक चिन्हों का प्रयोग होता है। ने हम ने प्रयोग करके अलग नहीं, विग्रह नहीं कर सकते। हे अरे आदि भी हम विग्रह करते समय नहीं देखते हैं। बाकी छह कारक चिन्ह, छह कारक चिन्ह क्या क्या है एक बार देखेंगे। TATPURUSH SAMAAS में को कर्म TATPURUSH SAMAAS, कर्ण TATPURUSH SAMAAS इंस्ट्रूमेंटल केस से, संप्रदान TATPURUSH SAMAAS के लिए, अपदान TATPURUSH SAMAAS से, संबंध TATPURUSH SAMAAS का के की, अधिकरण TATPURUSH SAMAAS में पर इन विभक्तियों को विग्रह करते समय हम देख सकते हैं TATPURUSH SAMAAS में। ओके, मैं सोचता हूं आप समझ चुके हैं। TATPURUSH SAMAAS को पहचानना आसान है। TATPURUSH SAMAAS में उत्तर पद प्रधान होता है और विभक्ति का लोप हो जाता है और विग्रह करते समय विभक्ति आ जाता है। ये है TATPURUSH SAMAAS। ओके, धन्यवाद। हम आपसे विदा चाहते हैं, फिर एक और नए टॉपिक के साथ आपके सामने आ जाते हैं। तब तक इजाजत दीजिए। Thank you my dear children, you are my strength, you are my power. Okay, script by K Rajeshwari, ZPHS Gopalpatnam.